हेलो दोस्तों वेल्काम अगी इंटो माई चैनल तो कैसे आप सब एक और चोटी सी डेमेडी को लेकर फीर से आगई है जो कि आपकी स्किन को वाइटन बनाएगी स्किन वाइटनिंग का ये बैक बहुत जादा पैक्टिव है तो चलिए चाट करते हैं फट्टावर सब्सक्रा होता है स्किन को वाइटन बनाने के लिए इस तरह से मगा कर रखें बड़ा पैक नहीं मगा सकते हैं चोटा दस रुपे का पैक भी आता है चार से पांच बार हैस्पैक उससे आप बन जाएगा तो आप वह भी यूज कर सकते हूं एक चमच मैदा और एक चमच ही हम मिल्क ब दोनों चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसका एक पेस्ट बनाएंगे पेस्ट बनाने के लिए हमें इस पे एड़ करना है यह दूद आप पानी डाल कर भी बना सकते हो और दूद नहीं डालना चाहते विसे दूद डालोगी तो और जादा एफेक्ट पांसे दस मिरें इसलिए इतना रनी इसको बनाया है तो इसे जब हमें इसका रिजल बहुत इसका रिजट बहुत ही अच्छा आपको मिलेगा को मेणा को स्वने से पहले ही उसके घुर्ण नहीं जैसे करें फूरी राश जो भी पैक आप लगाा ह। उसका असर अच्छे से स्कीन पर हो एंड यहां कोई करती है कोई ट्रीटमेंट करने को इसकिन के लिए नगाने के बाद कर देए लिए चोड़ दीजी बीस मिनट के बाद नॉर्मन पानी से आपको इसको वश कर देना है नॉर्मन पानी से साबन यूज नहीं करना को भी पेस करते हो तो कम से कम आपको चार ते पांच घंटे तक सावन यूज करना नहीं होता तो इसके नॉर्मल पानिक से वश कीजिएगा वन टाइम यूज में ही आप देख लेंगे बहुत ज़्यादा एफक्टि आता है क्योंकि मिल्स पाउडर और मैदा दोनों ही इस इनको वाइट प्राइटन थी हो इसकिन वाइटन होने के साथ टैनिंग दूरोगी काला पंदूरोगा इसकिन बहुत अधा हैल्दी एंड ग्लोई लगी कि आपकी शाइनी भी हो जाए को पापको वीडियो अच्छा लगाओगा प्लीज लाइक शेयर सब्स्क्राइब जरूर कर दीजेग मैं में डूमि नच रोगी तूरोगी। टो सब्सक्राइब लाइक शुराइब लाइक शुराइब लाइक शुराइब लाई लागी।